तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे तंदूरी रोटी। गेहूँ के आटे से इसे हम बनाएँगे, बिना ईस्ट के बनाएँगे और इसे हम बिना तंदूर के बनाएँगे। एकदम ही मुलायम नरम बनती है ये। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें लेना है गुनगुना दूध। इसमें जाएगा दही वन फोर्थ कप जितना और जो दूध लिया है वो थ्री फोर्थ कप जितना है। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम डाल देंगे तेल, दो बड़े चम्मच जितना। तेल को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दूध और दही के मिक्सचर में। अभी इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच जितनी चीनी। चीनी को अच्छे से पिघला लेंगे इस मिक्सचर के अंदर। और इसे अभी हम रख देंगे साइड में कुछ पाँच मिनट के लिए। तो चलिए अभी हम गेहूँ का आटा लेंगे तो दो कप लेंगे गेहूँ का आटा। और इसके अंदर हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। बेकिंग पाउडर डालेंगे एक छोटा चम्मच और बेकिंग सोडा डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच। अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। तो अभी इस बटर मिल्क को हम ले लेंगे और हमारे आटे में डाल देंगे थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। तो मैंने एक कप जितना बटर मिल्क बनाया है, जो दो कप आटे के लिए बहुत ही परफेक्ट है। अगर लगे तो थोड़ा सा हम पानी डाल के आटे को गूँथ लेंगे। तो यहाँ पे हम नरम सा आटा गूँथेंगे और इसे पाँच सात मिनट के लिए अच्छे से नीट करेंगे ताकि एकदम सॉफ्ट हो जाए। अभी इसे हम एक गीले कपड़े से ढक देंगे। इसे हमें रेस्ट देना है कम से कम एक घंटे के लिए। तो चलिए एक घंटा हो चुका है। तो आप देख सकते हैं आटा है, वो फूल चुका है। इसे हम अच्छे से एक बार फिर से नीट कर लेंगे। अभी इसे हम इस तरह से टक करते हुए इसका एक डो बॉल बना लेंगे। सभी डो बॉल्स को इसी तरह से हम रेडी कर लेंगे और इसे हमें ढक के ही रखना है। सूखा आटा ले लेंगे। तो चलिए इसे अभी हम बेलेंगे। तो जैसे एक पराठा की थिकनेस होती है, वैसा इसे हमें बेलना है। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे, इससे लुक अच्छा आएगा। अभी इसे हम पलट देंगे और पीछे की तरफ़ अच्छे से पानी लगा लेंगे। पानी लगाने से ये अच्छे से तवे पे चिपक जाएगा। तो हमें लेना है नॉर्मल चपाती जिस पे बनाते हैं, लोहे का तवा वो, और उसके ऊपर अच्छे से हमारी ये जो रोटी है इसको चिपका देंगे। थोड़ी देर वेट करेंगे, जैसे ही बबल्स आना शुरू होगा तवे को हम उल्टा कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी ये जो बढ़िया सी तंदूरी रोटी है, ये कितनी अच्छी तरह से फूली है। इसे हम अच्छे से सेक लेंगे ताकि कहीं से भी ये कच्ची ना रहे और इस तरह से इसे हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, तैयार है हमारी बढ़िया सी तंदूरी रोटी। ऊपर से आप बटर लगा लें। तो इस रेसिपी को आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना, ये सबको बहुत पसंद आने वाली है। तो रेसिपी अगर पसंद आई है तो जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दो और मेरे पेज को भी आप फॉलो कर लो। तो हम जल्द मिलेंगे ऐसी ही यमी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।